दोस्तों आप सबको स्वागत है दोस्तों मेरा नया वीडियो पर। दोस्तों मैं विकास और आप लोग देख रहे हैं Champ Poultry. दोस्तों मेरा एक सब्सक्राइबर भाई है जिसका नाम है तुहिन सरकार। तो कल उस भाई ने मुझसे क्वेश्चन किया कि हमारा शीट में जो मुर्गियाँ होते हैं, जो मुर्गियाँ हम पालते हैं, उन मुर्गियों का बॉडी वेट 30 से लेकर 32 दिन के अंदर दो के जी कैसे होता है। 30 से लेकर 32 डेज़ के अंदर मेरा हमारा जो मुर्गियाँ है उसका बॉडी वेट दो के जी कैसे होता है और मैं कौन सा ग्रोथ प्रमोटर यूज़ करता हूँ, मैं क्या क्या मैनेजमेंट करता हूँ, उसके बारे में एक वीडियो बनाऊँ करके मुझसे कल रिक्वेस्ट किया भाई ने। तो मैं सोचा चलो उस भाई के रिक्वेस्ट में एक वीडियो बना दूँ ताकि उस भाई के साथ साथ जो नया फार्मिंग कर रहे हैं, अभी जो नया मुर्गी का फार्मिंग कर रहे हैं, उनका भी थोड़ा प्रॉफिट मतलब थोड़ा फ़ायदा हो जाए मेरा वीडियो से। दोस्तों देखिए, मैं एक बात पहले कह, कहना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, मैं कुछ भी अगर वीडियो बनाता हूँ ना तो पूरा मैं कोशिश करता हूँ कि आपको अच्छे से समझाया जाए, पूरा डिटेल्स में समझाया जाए। तो इसलिए दोस्तों अगर डिटेल्स में कुछ आपको समझाना चाहूँगा तो उसके लिए थोड़ा टाइम लगता है वीडियो बनाने में, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा लंबा होता है, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप लोग पेशेंस से वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, ठीक है। और दोस्तों देखिए, सिर्फ उस भाई को नहीं, एक्चुअल में जो लोग फार्मिंग करते हैं मुर्गियों का, सब लोग चाहते हैं कि कम से कम दिनों में मुर्गे का जो बॉडी वेट है वो ज़्यादा हो जाए, ठीक है। सब लोग यही चाहते हैं, लेकिन बहुत लोगों को क्या करना है पता नहीं होता, क्या नहीं करना है पता नहीं होता। तो दोस्तों चलिए आज बॉडी वेट का जो टॉपिक है मुर्गियों का, उसके बारे में पूरा डिटेल्स में आपको समझाने का कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए पहले मेडिसिन के बारे में बात कर लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। और इसको कैसे देना पड़ता है, कितना मुर्गियों के लिए कितना देना पड़ता है, कैसे मिक्स करना पड़ता है, और उसके बाद दोस्तों आपको मुर्गियों को कैसे देना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ये जो देख रहे हैं ये है ऑस्टोवेट, ये कैल्शियम है दोस्तों, और ये विमरल सबको पता ही होगा, ये मल्टीविटामिन है दोस्तों। देखिए दोस्तों, जो पुराना फार्मर है उनको डिटेल्स में बताने का ज़रूरत पड़ता नहीं, लेकिन दोस्तों जो नया फार्मिंग शुरू किया है, ठीक है, जो सोचे जो नया नया अभी मुर्गे का फार्म चला रहे हैं, उन लोगों को तो डिटेल्स में बताना ज़रूरी होता है दोस्तों, ठीक है। तो पहले देख लेंगे ऑस्टोवेट के अंदर क्या क्या है दोस्तों। देखिए ऑस्टोवेट के अंदर कैल्शियम एक सत्रह हज़ार एम जी है, phosphorus eight thousand five hundred M G है, विटामिन थ्री अस्सी हज़ार आई यू है, vitamin B twelve thousand M C G है, कार्बोहाइड्रेट दो लाख अस्सी हज़ार एम जी है, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा ऑस्टोवेट। तो दोस्तों अभी देखिए विमरल के अंदर क्या क्या है दोस्तों। देखिए विटामिन ए बारह हज़ार आई यू है, vitamin D three six thousand I U है, vitamin E forty eight M G है, vitamin B twelve twenty M C G है, ठीक है दोस्तों। और एक बात दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो नया फार्मर है वो लोग बहुत कन्फ्यूज होते हैं विटामिन ई को लेकर दोस्तों। एक्चुअल में जो विटामिन ई होता है ना, वो मुर्गियों पे इम्यूनिटी सिस्टम को तगड़ा करने का काम करता है, इम्यूनिटी बूस्टिंग का काम करता है, ठीक है दोस्तों, विटामिन ई।
तो दोस्तों अभी मैं बताऊंगा कि कितना मुर्गियों के लिए आप कितना एमएल यूज़ करेंगे। तो दोस्तों सोच लीजिए आपके पास अभी एक हज़ार मुर्गी है, तो एक हज़ार मुर्गियों के लिए दोस्तों भीमारल भी आपको पचास एम एल लेना पड़ेगा, ऑस्टोवेट भी आपको पचास एम एल लेना पड़ेगा। सोच लीजिए आपके पास दो हज़ार मुर्गी है तो दो हज़ार मुर्गी के लिए तो दोस्तों कितना लेना पड़ेगा, भीमारल भी सौ सौ एम एल लेना पड़ेगा, पचास एम एल सॉरी ऑस्टोवेट भी सौ एम एल लेना पड़ेगा। तो दोस्तों जैसे कि अभी इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको हज़ार मुर्गियों के लिए बताऊंगा, बाद में अगर आपके पास ज़्यादा कम मुर्गी होगा तो उसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों अगर हज़ार मुर्गी है तो ऑस्टोवेट पचास एम एल, भीमारल भी पचास एम एल लेना है दोस्तों, ठीक है। और इसको कैसे देना है, ठीक है दोस्तों। देखिए सोचिए दोस्तों, अभी आपके पास मैनुअल डिंकर है, ठीक है। तो मैनुअल डिंकर जिसके पास है दोस्तों उसको अलग से कुछ करने का ज़रूरत पड़ता नहीं है आप, क्योंकि दोस्तों जो लोग मैनुअल डिंकर में पानी देते हैं वो लोग हमेशा फिल्टर पानी यूज़ करते हैं, उसके पास वाटर टैंक नहीं होता, ठीक है। लेकिन दोस्तों जो लोग मतलब वाटर डिंकर यूज़ करते हैं, मतलब जाम्बू डिंग डिंकर हो गया, निपल डिंकर हो गया दोस्तों, उन लोगों के लिए एक एक्स्ट्रा काम बनता है। वो क्या है दोस्तों, देखिए जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया था, जैसे कि मैं वैक्सीन का वीडियो भी आपको दिखाया था, मैं कैसे दे रहा हूँ पानी बंद करके, जो वाटर लाइन के जो टैंक है वो टैंक का पानी में बंद करके मैं कैसे दे रहा हूँ दोस्तों, वो मैं आपको दिखाया था, वैक्सीन वाले वीडियो में भी दिखाया था और सीसीआरटी का ट्रीटमेंट में कैसे कर रहा था उस वीडियो में भी आपको दिखाया था। तो दोस्तों सेम काम, आप जब भी कोई मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, अगर आपके पास वाटर डिंकर है तो आप पहले, आपका पहला काम होता है दोस्तों वाटर डिंकर का लाइन जो होता है ना, पा, पा, पानी का लाइन, वो आपको वो आपको बंद करना पड़ता है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों कभी भी कोई भी मेडिसिन आप टैंक पे यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप टैंक पे यूज़ करते हैं, लेकिन जो लोग कामचोर होता है दोस्तों, जिसको फार्म तो खोल के बैठा है लेकिन काम करने के जिसको तकलीफ होता है ना, वो लोग क्या करते हैं, हमेशा टैंक का पानी में मेडिसिन को मिक्स करते हैं, जो मेडिसिन कभी भी मुर्गी तक पूरा आता ही नहीं है। अगर आप वाटर टैंक पे मेडिसिन मिक्स कर देंगे तो मेडिसिन कुछ देर बाद, पहले पहले तो थोड़ा मेडिसिन मुर्गियों के अंदर आ जाएगा, लेकिन बाद में दोस्तों धीरे धीरे वो मेडिसिन मेडिसिन क्या होगा, टैंक का जो नीचे का नीचे का जो हिस्सा होता है उसमें जाके बैठ जाएगा, जो मेडिसिन कभी भी मुर्गी तक पूरा आएगा नहीं। तो दोस्तों आप कोशिश कीजिए अलग से फिल्टर पानी ले। अगर सोच लीजिए आपके पास हज़ार मुर्गी है दोस्तों, जैसे कि मैं हज़ार मुर्गियों के लिए हमेशा बीस लीटर पानी लेता हूँ, कोई भी अगर मेडिसिन मुझे देना है तो, तो आप भी बीस लीटर पानी ले सकते हैं। और बीस लीटर पानी को पहले आप अलग से अच्छे से सैनिटाइज़र कर लीजिए, जिससे भी आप सैनिटाइज़ कर रहे हैं उससे सैनिटाइज़ कीजिए। उसके बाद दोस्तों पचास पचास एम एल बीस लीटर पानी में हज़ार मुर्गी के लिए पचास पचास एम एल ऑस्टोबेट, पचास एम एल भीमारेल को डाल के अच्छे से मिक्स कीजिए। मिक्स करने के बाद दोस्तों जो आपके पास ऑटो डिंकर होगा, जाम्बू डिंकर है, कुछ भी हो, पहले जैसे कि मैं आपको मैं बोला पाइपलाइन को बंद कीजिए। ऑटो लाइन को बंद करने के बाद अच्छे से डिंकर को धो ले। धोने के बाद दोस्तों जितना आपका डिंकर में पानी पकड़ेगा उतना उतना आप जो मेडिसिन वाला पानी जो आप मिक्स करेंगे, सेपरेट से जो पानी लेके आप मिक्स करेंगे, वो मेडिसिन वाला पानी आप डिंकर पे डालते जाइए। जितना डिंकर होगा उतना डिंकर पे जितना पानी पकड़ेगा आप डालते जाइए। बस दोस्तों यही कर, ऐसा ही मेडिसिन को देना है। ये रहा मेडिसिन देने का प्रोसेस, ठीक है। गलती से भी दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूँ, गलती से भी आप कभी भी कोई भी मेडिसिन हो वाटर टैंक पे मत दीजिएगा, ठीक है, उससे मेडिसिन पूरा मुर्गियों को मिलता नहीं है। तो दोस्तों अभी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में मैं बात करने वाला हूँ दोस्तों। तो ये तो ये तो रहा ग्रोथ प्रमोटर के लिए मैं क्या करता हूँ, ठीक है।
लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होता है ना दोस्तों, वो होता है हमेशा मैं कहता हूँ मैनेजमेंट, ठीक है। तो चलिए इसे थोड़ा अंदर लेके जाऊँगा। देखिए दोस्तों मैनेजमेंट क्या होता है दोस्तों, देखिए अगर आपका मुर्गियों पे कभी भी कोई बीमारी ना आए, अगर आपका मुर्गी हेल्दी है, अगर आपका मैनेजमेंट अच्छा है ना दोस्तों, तो आपको ग्रोथ को लेकर कभी भी चिंता करने का ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक आपका मुर्गी अच्छा ग्रोथ देगा। ये रहा पहली बात। दोस्तों हमेशा लीटर पे ध्यान दे, मैं हमेशा हर हर वीडियो में मैं आपको कहता हूँ कि लीटर पे हमेशा ध्यान दे, लीटर हमेशा सूखा रखे, लीटर को चार पाँच दिन के अंतर अंतर लीटर को चून मार के लीटर को रैकिंग किया जाए। रैकिंग तो आप रोज़ करेंगे, लेकिन चून जो है वो चार पाँच दिन को आपको मारना पड़ता है ताकि लीटर गर्म रहे, सूखा रहे। अगर गर्म गर्मी का मौसम है तो आप एक दस दिन बारह दिन में एक बार चून मार सकते हैं। अगर ठंडी के मौसम में, अगर बरसात का मौसम है दोस्तों, तो चार पाँच दिन में आपको एक बार चून मार के लीटर को अच्छे से रैकिंग कर लेना है ताकि लीटर सूखा रहे, गर्म रहे और लीटर में जो छोटा मोटा बैक्टीरिया है वो मर जाए, ठीक है। तो दोस्तों मैं यही मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ कि मुर्गियों पे आप जितना हो सके मुर्गियों को बीमारी से दूर रखें, प्रिवेंशन में हमेशा ध्यान दें। मैं पहले भी कह चुका हूँ दोस्तों, prevention always better than treatment, ठीक है। आप अगर वेट करेंगे कि मुर्गी के अंदर बीमारी आएगा उसके बाद मैं ट्रीटमेंट करूंगा दोस्तों, वो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। जब बीमारी आएगा, बीमारी बहुत जल्दी से फैलता है, तो हमेशा आपको प्रिवेंशन में ध्यान देना है, ठीक है। आपको मुर्गियों का सिचुएशन को समझना है कि मुर्गियों अभी मुर्गियों का अभी क्या चाहिए होगा, वो चीज़ आप सम, वो चीज़ आपको समझना है, ठीक है दोस्तों। तो हमेशा मैनेजमेंट में ध्यान दीजिए, ठीक है। और जैसे कि मैं दोस्तों ग्रोथ प्रमोटर जो है वो मैं सिर्फ एक बैच में एक ही बार यूज़ करता हूँ, लेकिन बहुत सारे फार्मर है जो ज़्यादा लालच में आकर एक ही बैच में तीन चार बार ग्रोथ प्रमोटर यूज़ कर देता है दोस्तों, जो किडनी और लीवर के लिए एकदम ही अच्छा नहीं होता, ठीक है। तो कोशिश कीजिए एक बैच में सिर्फ एक ही बार ग्रोथ प्रमोटर यूज़ कीजिए, वो भी पंद्रह से बीस दिन के अंदर। जब मुर्गी ग्रोअर का एज में आ जाएगा, ग्रोअर लेवल पे आ जाएगा, तभी आप ग्रोथ प्रमोटर यूज़ कीजिए दोस्तों, जैसे कि मैं करता हूँ। अगर चाहते हैं तो आप मेरे जैसे भी करते हैं, नहीं तो आप कोई अच्छा डॉक्टर के भी सलाह ले सकते हैं, मैं मना नहीं करता हूँ, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं यही चाहता हूँ कि आप लोग मेडिसिन से दूर रहे, जितना हो सके आप मैनेजमेंट पे ध्यान दें, क्योंकि अगर आपका मैनेजमेंट अच्छा है तो मुर्गी आपका ग्रोथ देगा ही देगा, कोई रोक नहीं सकता, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये रहा बस छोटा सा वीडियो, छोटा सा तो नहीं <laughs> कहूँगा दोस्तों, कम से कम आठ नौ मिनट का वीडियो हो चुका है, शायद आप लोगों को बोर हो, लेकिन क्या करूँ दोस्तों, मैं पहले कह चुका हूँ कि डिटेल्स में अगर समझाना है तो वीडियो थोड़ा लंबा होना है, तो आप पेशेंस लेके अगर वीडियो को देखते हैं तो इससे फ़ायदा आप लोगों का ही होगा, ज़्यादातर जो नया फार्मर है उन लोगों को फ़ायदा होगा मेरे वीडियो से। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो पर बस इतना ही, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। उम्मीद करता हूँ मैं आपको आप लोगों को अच्छे से समझा पाया। तो दोस्तों अगर वीडियो को अच्छा लगा तो क्या करना है आप लोगों को पता ही है, नया से कुछ कहने का आप लोगों को ज़रूरत है नहीं मुझे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों सब खुश रहे, हेल्दी रहे, राम राम दोस्तों।